प्रंथू अपको दोस्तों आज हम डिसकस करने जा रहे हैं आपके साथ UGC NET 2013 का जो थर्ड पेपर है जिसमें 75 कोस्टिन आपको देखने को मिलते थे प्रंथू जो आपका नया जो पैटरन है उसमें आपको जो पहला पेपर होता है उसमें 50 कोस्टिन होता है और जो सेकंड पेपर होता है जो टेटर से समन्दित होता है उसमें आपको 100 कोस्टिन मिलते हैं प्रंथू जो आपका 2018 से पहले का सिस्टम था उसमें 3 पेपर हुआ करते थे तो उसके अकौडिंगी पेपर है इसको हम डिस्कस करेंगे चारो जो ऑप्सन है उनमें एक्स्प्लेइन क्या बनता है उसके अनुसार डिस्कस करेंगे और साथ में देखेंगे वी किस तरह से next exam में कोश्चिन बन सकता है आपका जो UGC NET 2023 का जो मार्च में होने वाला पेपर है या next कभी भी आपका जो NET का पेपर होगा उसमें किस तरह से कोश्चिन बनेगा तो सुरू करते हैं दोस्तों पहला कोश्चिन है इसमें दिया हुआ ये पेपर देख लीजी आप 2013 का है पहला कोश्चिन है कुबले माला कथा के रचनाकार कौन है तो इसका राइट अंसर फाइनल अंसर की के अकॉर्डिन ओप्सन ए हो जाएगा उधोतन सूरी इसके रचन नवी सदी की ये रचना है और ये कैसी रचना है तो ये है दोस्तों आदिकालिन राजस्थानी हिंदी गद्य की प्रमुख रचना है आदिकालिन राजस्थानी हिंदी के गद्य की प्रमुख रचना ठीके उसके बाद इसमें ततकालिन प्रचलित बोल चाल की भासा का मुन्ना मिलता है तथा प्रवंद चिंतामणी की बात की जाए तो ये मेरुतुंग की रचना है तो इनकी मेरुतुंग की कौन से रचना है प्रवंद चिंतामणी प्रवंद चिंता मणि ये आपने ध्यान में रखना है किसकी है मेरुतुंग की रचना है दामोदर सर्मा की बात की जाए तो इनकी रचना है उक्ति व्यक्ति प्रकरण ये भी कुश्चिन में आई हुई है किसी एक्जाम में ठीक है जो हमने डिस्कस किया था उक्ति व्यक्ति प्रकरण ये किसकी है दामोदर सर्मा की रचना है ठीक है और बात की जाए एक और रचना जो सब्दा अनुसासन है वो किसकी है सब्दा अनुसासन और कुमारपाल चरित्र ये किसकी रचना है तो ये हेमचंद जी की रचना है कौन-कौनसी सब्दा Anoirá शाषन ठीके और कौनसी कुमार-पाल चरिद ठीके तो ये जो सब्दा अनुशाषन है ये संस्क्रित प्राकृत और अपवरंस मिरिसित ये रचना है ये भी आपने दियार में रखना है पूछा जाता है एक्जाम में तो ये वोगी व्यक्या आगे है खुसरो की रचना खालिक अवारी वस्तुता है तो ये कैसी रचना है ये खालिक अवारी ठीक है खुसरो की अमेर खुसरो की तो इसकी बात की जाए तो ये फार्सी हिंदी सब्द खोस है ठीके option C सही हो जाएगा आपका फार्सी हिंदी सब्द कोस है ठीके उसके बाद बात की जाए हालात एक नहिया ये भी इनकी रचना है ठीके नजराना ए हिंदी लिख देता हूँ मैं इधर हालात एक नहिया हालात एक नहिया ये भी इनकी रचना है और बात की जाए नजराना हे हिंदी नजरान हे हिंदी भी इनकी रचना है पहलियां और मुक्रियां तो आपको पता ही है दो सुक ने इतियादी भी लिखी है और अमीर खुसरों की बात की जाई तो ये खड़ी बोली हिंदी के प्रथम कभी है ये भी आपने द्यान में रखना है क्या क्या द्यान में रखना है यहां से आला तेक नहिया और नजराना एहिंद किसकी है अमीर खुस्रो की रचना है पहलिया मुक्रिया और दो सुखने आदी लिखे है और खड़ी भूली की प्रतम कभी माने गए है ठीक है ये भी आपने द्यान में रखना है आगे बात की जाए किस स्मिकसक ने विद्यापती की पदावली को जीब और प्रमात्मा के समंद का रूपक माना है तो किस समिकसक ने माना है विद्याबती की पदावली को ठीक है तो इसका right answer देखते है क्या बनता है इसका right answer आपका option भी हो जाएगा आनंद कुमार स्वामी का ये कधन है ठीक है जो ये समिकसक है इनोंने क्या कहा है जीब और प्रमात्मा के स्मंद का रूपक माना है ठीके बात की जाए निराला ने पदावली को नागिन की लहर का है तो निराला ने क्या का है निराला लिख देता हूँ है इदर निराला ने क्या का है नागिन की लहर की लहर ये भी आपने ध्यान में रखना है ठीके उसके बाद बात की जाए विद्याविती को रामचंदर सुक्र ने सिर्णगारी कभी कभी कहा है तो विद्यापती को सुक्र ने क्या कहा सिर्णगारी कभी माना है इने कभी ठीके ये भी आपने ध्यान में रखना है उसके बाद हजारी परसाद विदी ने सिंगार रस का सिद्ध बाक कभी कहा है हजारी परसाद विदी ने क्या कहा है इने विद्यापती को ठीके स्रिंगार रस का सिद्ध बाक कभी ये भी आपने ध्यार में रखना है ठीक है उसके बाद बज़ता है आपके बाद सरप्रथम गिरे सर ने बिद्यपति को रहस्यवादी कहा है गिरे सर ने क्या कहा है सरप्रथम गिरे सर ने कहा है इने रहस्यवादी ये आपने ध्यार में रखना है यहां से इतने आपने पॉइंट याद रखने हैं सबसे पहला हमने डिसकस किया क्या कहा कि जीब और परमात्मा का समन्द का रूपक किसने माना है आनंद कुमार स्वामी ने यह अपने द्यान में रखना है दूसरे बार नमर पे हमने बात किया पिराला नहीं ने बिद्यवति की जो पदावरी है इसे क्या कहा है नागीन की लहर कहा है ठीके उसके बाद हमने बात की आपकर साथ हजारी परसाद वेदी ने स्रिंगारस का सिद्वाक कभी कहा है बिद्यवति को ठीके ग्रियसन ने रहस्यवादी सबसे पहले ग्रहस्यवादी का भी इन्हें कहा है विद्यवदी को यह point याद रखने हैं आपने सिंधी भासा का विकास अपपरंस की किस बोली से माना गया है तो इसका right answer क्या बनेगा आपका दोस्तू चार नंबर का question है इसका option A ब्राचड की किस बोली से माना गया है तो सिंधी भासा के विकास ब्राचड से माना गया है ठीके उसके बाद बात की जाए तो जो सिंधी है वो आदुनिक भासा है और ब्राचड क्या है अपपरंस का रूप है ठीके पिसाची की बात की जाए तो इसमें पिसाची जाती से समंदित भासा है ये ठीके और मागदी की बात की जाए तो ये बिहारी हिंदी के अंतरगत आती है ये question पूछा गया है मागदी के बारे में बिहारी हिंदी के अंतरगत आती है अर्दमागदी की बात की जाए तो ये पूरवी हिंदी के अंतरगत आती है ठीके ये भी आपने ध्यान में रखना है पूरवी हिंदी के अंतरगत आती है ये explain हो गया तो right answer आपका option A हो गया ठीके आगे हिन में से कौन सी भासा भारती सेविदान को आठवी अनिसूची में न बात की जाए तो कितनी बास आए है बाइस बास आए है और मोल सविधान में कितनी थी मोल की बात की जाए मोल सविधान की तो उसमें कितनी थी 14 बास आए थी कि ये भी आपने ध्यान में रखना है जिसमें भोजपूरी सामिल ने इसमें सामिल करने का प्रस्ताब चल रहा है अभी ये भी आपने हैं बरना है प्रतु हाली में नहीं है ठीके, right answer आपका option D हो जाएगा इनमें से किस सब्द में उपसरग नहीं है उपसरग नहीं है पुछा है तो इसमें option आपका right answer क्या बनेगा आपका option B अपराद इसमें उपसरग नहीं है कैसे अपराद में कोई उपसरग नहीं है जिसमें अप उपसरग है ठीके अप मान से आपका जैसे अप प्लस मान लिखेंगे तो इसमें आपका उपसरग मिलेगा अप पस यस लिखेंगे तो यस इसमें भी उपसरग है अप मती की बात की जाए इसमें भी उपसर्ग है मती प्रतु अप राद को इदिया आप संदी भी छेद करेंगे इसका तो अप प्लस राध जो सेकंड सब्द है इसका कोई अर्थ नहीं निकला या कोई सब्द नहीं मना इसके कार्णी ये सब्द इसमें उपसर्ग नहीं है और आपका उपसर्ग भी सही हो जाएगा ठीके आगे है कुश्चिन आपका सब्रस के रचनाकार है सब्रस की बात की जाए तो इसका राइट अंसर हो जाएगा मुला बज़ेही मुला बज़ेही की रचना है सब्रस option A सही हो जाएगा सबरस की बात की जाए तो इसका प्रकासन वर्स की बात की जाती है तो प्रकासन वर्स मोश्ट होता है जो पूछी जाती रचना है 1635 इसका है और दखनी गद्य के परसीद रचनाकार है ये दखनी हिंदी दखनी गद्य के प्रसीद रचनाकार प्रसीद रचनाकार है ये ठीके ये भी अपने ध्यान में रखना है ठीके यहां उर्दू साहिते की प्रथम गद्या रचना है तो जो सबरस है ये क्या है उर्दू साहिते की प्रथम रचना है उर्दू साहिते की प्रथम रचना है ठीक, ये भी आपने ध्यान में रखना है, प्रथम गद्या रचना है, प्रथम रचना नहीं, प्रथम गद्या रचना है, ये आपने ध्यान में रखना है, गद्या रचना है, उसके बाद है, पोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना कब हुई, पोर्ट विलियम कॉलेज की बा यह अपने ध्यान में रखना है इसमें हिंदुस्तानी भासा का प्रथम प्रोफेसर जॉन गिल क्राइस्ट को बनाया गया था जो हिंदी साहित्या हिंदुस्तानी भासा का जो प्रथम प्रोफेसर था वो कौन था वो था जॉन गिल क्राइस्ट ठीक है इसकी इसी कॉलेज में ललूलाल तथा स्दलमिसर कोilles쟁 को कई नेकती हुई थी इसी कॉलेज में क्या हुआ था ललूलाल है जो आपके कभी और स्दलमिसर इनकी नेकती हुई थी अगरा क후स्टिन है अगरा कोश्चन है अकबास बेकसी का मजाज उपनियास के लेकर मजार किसका उपनियास है तो इसका राइट अंसर होगा option B परताप नायरानी सिरवास्तप का यह उपनियास है बात की जाए इसका समय क्या है 1957 इसका समय है यह अपने ध्यान में रखना है और कौन-कौन से उपनियास है इनके तो इनका है एक तो बिदा बिदा एक उपनियास है इसका समय क्या है बिदा का इसका समय है आपका 1927 एक है विपथा विपथगा विपथगा है 1964 ठीक है विफथगा की बात की जाए तो विफदगा अगे का भी एक कहानी संगरा है जिसमें गैकरीन कहानी है ये भी आपने दियान में रखना है ठीक है और विफदगा उनिसो चौनस्टिस का समय है उसके बाद बात की जाए सत्रंज के मोहरे अमरित और पिस सत्रंज के मोहरे और अमरित और बिस और साथ में बिस एक दा नयमिस रहा है ये अमरित आलानागिर के उपनिया से चतुर सेट सांस्तिरी की बात की जाए तो इनके हैं दोस्तों एक तो है मंदिर की नर्त की आलंगीरी अमर अविलासा ये किस के है चतुर सेट सांस्तिरी के कौन कौन सी है मंदिर के मंदिर की नर्त की और मंदिर की नर्त की आलंगीर आलंगीर और है अमर अविलासा ये किसके है चतुरसेन सास्त्री के विश्णो प्रभाकर की बात की जाए तो विश्णो प्रभाकर के है उपनियास एक तो है इनका अर्ध नारीस्वर ये मोस्ट है ध्यान में रखना इसको अर्ध नारीस्वर ये के है उपनियास एक है दरपन का व्यक्ति दरपन का व्यक्ति किसका है बेश्वन प्रभाकर का है और है इनका स्वपन मई स्वपन मई और है एक चतुर सेंसास्त्री एक है नासित कांत नासिकांत एक उपनियास इनका है तो बेश्वन प्रभाकर के होगी आर्दनारिस्वर दरपण का व्यक्ति स्वपन महीं और चतुर सेंसास्तिर की बात की जाए मंदीर की नर्थ की आलमगीर अमर अवल्यासा ये मोस्त उपनियास होगे इनके उसके बाद बात की जाए परताप नारण मिसर की इनके होगे सबसे बहला वेकसी का मजार इसका समय 1957 है बीधा ठीक है और विप्त का ठीक है 1964 और अमरित लालनागर की बात की जाए सत्रंज के मौरे अमरित और विस और साथ में और क्या बढ़ा हमने और नैमिस राय ये इनके क्या है उपनिया से आगे है सर्पसत्ती पत्रिका के प्रतम सब्पादक कौन थे तो सबसे पहले तो माइंड में आना चाहिए सर्पत्ती पत्रिका की बात की जाए तो सर्पत्ती पत्रिका एक मासिक पत्रिका है सबसे पहले तो आपके माइंड में या आना चाहिए क्या है मासिक पत्रिका ठीक है और इसका समय 1900 के आसपास है 1900 ठीक है ये 80 से हुआ इसका समय प्रथम संपादक, तो स्याम संदर्दाथ, रादा कृशन, जगनादास और कार्तिक परसाद कि सोरिलाल गोशवामी दे। तो इसमें से आप बताईए, इसमें है स्याम संदर्दाथ, बाबु स्याम संदर्दाथ, option आपका C सही हो जाएगा, इसमें तीन थे स्यामसंदरदास, राधाकिशनदास, जगनादास, कार्तिक परसाद और कशोरिलाल गोसवनी यही इसके संपादिक थे प्रतम ठीके और 1901 में इसके संपादक सिर्फ स्यामसंदरदास हुए तो 1901 में क्या हो गया? 1901 में जाके स्यामसंदरदास ही इसके संपादक रहे ठीके और बाद में यहाँ इलावाद में परकाशित होने लगी और 1903 इसमें से 20 तक इसके संपादक तो एक और कोश्चिन महारवी प्रसाद वेदी कब से कब तक रहे इसके संपादक तो वे रहे है 1903 से लेके 1920 तक इसके संपादक रहे यह आपने द्हारवर करें आगए है आपका कुस्चिन काब्य हितू में व्यत्वित्ती का अर्थ सही अर्थ है तो काब्य हितू में व्यत्वित्ती का सही अर्थ क्या है 11 कुस्चिन का उप्सन B सही हो जागा, सब तक ज्यान Option B सही है, ठीक है काब्य हेत्टू मुख्यता तीन प्रकार के माने है कौन-कौन से एक तो है, प्रतीभा करवार ये भी पूछा जाता है, कितने प्रकार करते है प्रतीभा, और व्यूत्पत्ति और अभ्यास ये क्या है, ये है काब्य हेत्टू ठीक है, तीन माने गए है यहाँ पर व्यूत्पत्ति का सही अर्थ सब्द का ज्यान है व्यूत्पत्ति का क्या अर्थ है व्यूत्पत्ति का अर्थ है, सब्द क्या ज्यान इन में से कौन मनुविश्लेशनवादी से जुड़े विचारक है मनुविश्लेशनवाद से जुड़े हुए विचारक कौन से है बात की जाए इसके option की तो option D सही हो जाएगा सात्र ठीक है elder, fired तथा जूंग, प्रस्तुता मनुविश्लेशनवादी है जब कि सात्र विचारक नहीं जुड़े है तो ये है सात्र और जो ये elder है fired है और जूंग है ठीक है, ये कि है मनुविश्लेशनवादी क्या है विचारक है ठीक है उसके बाद सात्र और किर्गार्द आधी विद्वान ये मूलता है, सात्र क्या है ये अस्तित्तवादी है और कौन? और है इनके साथ किर किरगे किरगे गार्द ये भी क्या है? ये भी आपके अस्तित्तवादी है और जो तीनों है ये मजनव विशलेशन वादी है option आपका D सही हो जा काब्य गुणों के प्रतिश्ठापपक आचारे हैं, तो काब्य गुणों के प्रतिश्ठापक आचारे कौन से है? इसका राइट असर क्या वरेगा? आपका option C सही हो जाएगा बामन, ठीके? option C सही हो जाएगा वाद की जाए इन्होंने क्या कहा? कि ये काब्य गुणों के प्रतिश्ठापक सब्द गुण और अर्थ गुण इसमें कितने माने हैं इन्होंने 20 माने है 20 क्या माने है? 20 गुणों के संख्या कि ये भर्त मुणी ने कितने की है? तो भर्त मुणी की बात की जाए भर्त मुणी ने कितने माने है? काब्य का गुण 10 माने है, ठीक है? तीन ही गुणे माने है माधूरिया, प्रसाद, ओज ये तीन ही गुण किस किसने माने है अभिनव, गुप्त, ममट, अनन्दवर्द, चार्य ठीक है तो आपका option B सही हो गए आगे है बेद भंगी वरनीत किसका सुत्र है बेद भंगी वरनीत सुत्र किसका सुत्र है तो इसका right answer होगा आपका option A सही हो जाएका कुंत्व का ये सुत्र है ठीक है उसके बाद निर्दोस गुण काब्यात्मक संस्कृतम ये किसका है भोज राज का है सुन लिजी तस्या करम समरित काब्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात्यात् तो किस के उपर पढ़ा लोग मारग चलाया और नात्पंद की स्थापनाली ठीके नात्पंद का पर चार उसार भारत में पस्चिमी भागो में मुक्यता राजपुताना था पंजाब में हुआ तो ये इसका एक्स्प्लेन हो गया option C इसमें कुछ कास नहीं है आगे है चारे रामचंदर सुकल द्वार स्थापित सिदान्त नहीं है कौन सा नहीं है इसका राइट अंसर देखते हैं कौन option बनता है इसका बात कीजाए तो option आपका विसंगती बोध ये इनका सिदान्त नहीं है option इस ही हो जाएगा ठीके इसका थोड़ा explain देख लेए लोक मंगल की साधनावस्ता सुकल का है रेदे की मुक्तावस्ता ये भी सुकल का है बिरोद की स्माजस्या ये भी किसका है अचारे रामचंदर सुकल की सिदान्त थे विसंगती बोध पास्चात्या से होता है तो विसंगती बोध क्या है यह पास्चात्या से होता हुआ हिंदी साहित्य में आया है पास्चात्या साहित्या से आया है हिंदी में ठीके जो विसंगती भोध है ठीके इसके बात बात कीज़े आदुनिक्ता भोध से समंदित है यह क्या है आदुनिक्ता से समंदित है ठीके जो आपका विसंगती भोध ह इसका प्राय है कि मानव जीवन का निरू, देश्या और अर्थीन होना आधुनिक रचनाकार के अनुसार मानव के पैदा होने और जीने और मर जाने में कोई संगती नहीं है सब कुछ बेमेल अतथा बेमानी है यहाँ विसंगती बहुत है इसका रइट अंसर क्या होगा? इसका रइट अंसर होगा option C प्रभाव संकलन कैसे? संकलन त्रह में मुखेत तीन बुंद्यों का वर्णन किया जाता है कौन-कौन से? स्थान संकलन पहला बिंदू यह होगा स्थान संकलन दूसरे नंबर पे बात की जाए समया का समया या काल संकलन समया या काल संकलन ठीके? और तीसरे नंबर पे होगी आपकी बात वस्तू संकलन वस्तू संकलन या कारे संकलन एकी बात होगी ठीके? वस्तू संकलन या कारे संकलन येकी बात होगी तो तीन का प्रभाव होता है इसलिए बात की जाए तो प्रभाव संकलन इसमें नहीं आता तो आपसन आपका C सही हो जाएगा आगे है हिंदी जाती की अब्धारणा के पुर्शकरता कौन है तो इसके पुरुषकत्ता कौन है इधारा का option 20 है वजाएगा राम बिलास सर्मा और बात किया हिंदी जात की अबधारना के पुरुषकत्ता प्रसीद माक्सवादी प्रसीद माक्सवादी है, ये माक्सवादी है, स्मिक्सक राम बिलासम्मा है, भारत इंदू यूग के संदर में इन्होंने कहा है, तो इन्होंने क्या कहा है, सुन लीजिए, भारत इंदू यूग का साहित्या है, हिंदी भासा जनता का जातिय साहित्या है, ये कथना इनका मो पर गर्व होता है जिसे प्रेमचंद संचार संवार रहे है दुदोग अथनायन के ठीक है यह अपने ध्यान में रखना है कौन-कौन से सुन लीजे एक बार भारति इंदु यूग का साहिते है हिंदी भासी जनता का जातिय साहिते है ठीक है वह हमारे जातिय नवजागरन का स संस्कृती पर गर्व होता है जिसे प्रेमचंद संवार रहे है तो गतनीं के अपने ध्यान में रखना है भासा और समेदना के लेकर कौन है तो इसका रार आइट अंसर क्या होगा इसका राइट अंसर होगा उप्शन वी रामस्वरूप चतरवेधी ठीक है पाइनल अंचल समाज से स्विकार करता है और उसी के अनुरूप उनकी समेधना निखरती है ठीक है हिंदी नवलेखन की बात की जाए तो 1960 में इनकी समिक्सा है अलोचनात्मक रचना है भासा और समेधना की बात की जाए तो भासा और समेधना का समय है आपका 1964 ठीक है और एक और हिंदी नवलेकन इसका समय क्या है 1960 ठीक है और एक और रचनायर की हिंदी साहित्य और संबेधना का विकास हिंदी साहित्य और संबेधना का विकास इसका समय क्या है इसके समय की बात की जाए तो 1986 इसका समय है ये इनकी परमोक रचना है कौन-कौन सी हिंदी लेकलन तो होगी 1960 हिंदी भासा और सविधना का विकास 1986 भासा और सविधना के लेकल की बात की जाए तो रामसुरूप चत्रवेदी ये भी की इतना इसका समय 1961 तो ये तीन रचना है इनकी ये अपने ध्यान में रखनी है नोतन ब्रहमचारी उपन्यास के रचना का कौन है नोतन ब्रहमचारी की बात की जाए ऑपसिंसी सही हो जाएगा बाल कृष्ण वट की रचना है उपन्यास का उपन्यास है ठीक है नोतन ब्रहमचारी का समया है उन् ये भी इनका उपनियास है समय की बात की जाए तो इसका समय है अठारा सूब बानुए ठीके और रहस्य कथा ये अपूरुण है रहस्य कथा भी एक उपनियास है इनका ये क्या है अपूरुण है अदूरा है ये अपने धान परना है उसके बाद नूतन ब्रहमचारी में ब्रहमचारी बिनाय के सरल ब्यवार के प्रभाब में डाकों के हरेत्य प्रिवर्तन को दिखाया गया है तो नूतु ब्रमचारी में क्या है इसका भी से भी पूछ लेते हैं कि इसमें क्या है कि सरल्वेभार के प्रभाब से डाकों के हरिद्य प्रवर्तन को दिखाया गया या विधार्तियों को चरित्री सिक्सा के लिए लिखा गया है आगे है अंगत का पाउंड किसकी इसके लेखक कौन है तो इसका राइट अंसर क्या होगा 21 कोस्चिन का इसका राइट अंसर हो जाएगा सिरी लाल सुकल का ये लेखक है अंगत का पाउंड की समय की बात की जाए तो इसका समय है दोस्तो 1958 इसका समय है ठीक है प्रकासन वर्स ह उसके बाद बाद की जाए, यहां से वहां, यह भी इनका ही उपनियास है, इसे लासुकल का, यहां से उपनियास नहीं रचना है, वहां, इसका समय क्या है, तो इसका समय है 1970, ठीक है, राग दरवारी इनका उपनियास है, most, ध्यान में रखिए, ठीक है, और कुछ जमीन पर की रचना है कुछ जमीन पर कुछ हवा में इसका समय क्या है इसका समय है 1993 और एको रचना है इनकी अगली सतावधी का सहर यह इनकी रचना है समय की बात की जाए इसकी 1996 का समय है ठेक है और खबरो की जुगाली यह इनकी रचना है खबरो की जुगाली यह इनकी रचना है समय की बात की जाए तो इसकी 2006 इसका समय है ठेक है और इन्होंने कैसे निवन्त संग्रह लिखे है तो ये निवन्त संग्रह है इनका अंगत का पाँए और कैसे लिखे है इन्होंने व्यंग्या परक व्यंग्या परक निवन्त संग्रह लिखे है ठीक है ये सब व्यंग्या परक निवन्त संग्रह है और अगला कोश्चन है काली चरन किस उपनियास का पातर है काली चरन की बात की जाए तो ये सभी को आता होगा काली चरन की बात की जाए तो महला अंचल का ये पातर है ठीक है उपनियास का पातर है रेणु जी का ये उपनियास है ठीक है महला अंचल का समया 1954 इसका समय है सबसे बैले तो आपको सुनया ध्यान में होना चाहिए इसमें पात्र कौन गौन से है तो पात्र की बात की जाए एक तो है काली चारण एक है बावन बावन दास है एक ठीक है और एक है विसमनात फुरसाद ये भी आपने ध्यान में रखना है ठीक है और ये आंचलीक उपनियास है हिंदी का प्रथम आंचलीक उपनियास ये आपने ध्यान में रखना है और किसका है भणी सुनना रेदू का है और इनके और उपनियास क्या कौन-कौन से है निरेणु जी के रेणु के उपन्यासों की बात की जाए तो एक तो है परती कपर कथा परती परी कथा इसका समय है समय क्या है इसका 1957 है ठीक है एक है दिर्ग तपा दिर्ग तपा इसका समय है 1963 ठीक है और है इनका जलूस जलोज की बात की जाए तो 1965 है समय ये रियनु जी के उपनियास है गोदान की बात की जाए तो ये प्रेमचन जी का है परतिकता किस का हो गया आपका रियनु जी का हो गया जूठा सच यसपाल का उपनियास है, गोदान की बात की जाए, तो गोदान प्रेमचन जी का उपनियास है, 1936 में ये इसका प्रकासन उपर से, आगे है 23, इन में से कौन सी महिला कथाकार हिंदी की नहीं है, महिला कथाकार हिंदी की नहीं है, नहीं है पुछा है, क्वेश्च बंगला साहित्य की प्रसिद्ध कथाकार है या कवित्री है ठीक है इनकी रचना की बात की जाये तो इनकी रचना है एक जंगल के दावेदार और अगनी गरवाद जंगल के दावेदार और एक है अगनी गरवाद ये इनकी रचना है ठीक है आगे है तुलशिदास की किस रचना में संत महंतो के लक्षन वरणित है संत महंतो के लक्षन वरणित है किस रचना में है तो इसका राइट अंसर क्या बनेगा आपका ओप्शन ए वेराग्या संदीपनी वेरग्य संदीपनी में तुलसी ने महानतों के लक्षन बढ़नेत किये है रामाग्या प्रसन तुलसी की जोतिस समंदी रचना है तो रामाग्या प्रसन क्या है ये तुलसी की क्या है जोतिस समंदी जोतिस समंदी रचना है ठीक है और पारवती मंगल की बात की जाए तो यह कैसी रचना है पारवती मंदल इसमें पारवती एवं सिब के विभा का वरणन हुआ है पारवती एवं सिब का विभा इसका वरणन हुआ है इसमें और जानकी मंगल की बात की जाए तो इसमें जानकी एवं राम की ग्वा की कथा की बर्णन है जान की एवं राम की कथा का बर्णन इसमें मिलता है मैरगय संदीपनी में क्या है संत मानतों के लक्षन बर्णित है आगे दुरुष्ट कूट पदों की रचना किस कभी ने की है इसका राइट अंसर होगा option B सुर्दास ने की है दुरुष्ट कूट पदों की रचना ठीक है दुरुष्ट कूट पदों की रचना तो सुर्दास ने की है option आपका B सही हो जाएगा साहित्य लरी इनके दुरुष्ट कूट पदों का संक्लन है कौन सी रचना है साहित्य लहरी चो रचना है वो कैसी है दृष्ट कूट पदो की एक रचना है ठीके पदो का संकलन है सुर्सागर और सुर्सरावली इनकी रचना है और कौन-कौन सी रचना है एक तो सुर्सागर है ठीके और है इनकी सुर्सरावली सारा बली ये विन की रचना है आगे है question आपका 26 सुक सागर के रचनाकार कौन है सुक सागर काफी बार पूछा गया दूसरी बार साइद आ चुका है एक्जाम में तो सुक सागर की बात की जाए तो सुक सागर के रचनाकार है दोस्तो option D option D सही हो जाएगा 26 सुक सागर मुंसी सदासुख लाल नियाज की रचना है यह विश्नु पुराण और भागवत का पदानुबाद है यह कैसी रचना है विश्नु पुराण भागवत का पदानुबाद है भागवत का पदा नुवाद है यह आपने ध्यान में रखना है सुर सुर निर्णे इनका निवन्द है एक है सुरा सुर निर्णे यह क्या है इनका मुन्सी सदा सुकलाग का निवन्द संग्रा है ठीक है इनका निवन्द है डॉक्टर नगेंदर ने इनका नाम मुन्सी सदा सुकराए निसार बता है बाल बोधनी मासिक पत्रिगा के संपादक थे बाल बोधनी मासिक पत्रिगा के संपादन कौन थे कब किया इस पत्रिगा की संपादन 1874 में किसके लिए महिलाओं के लिए बाल बोधनी मासिक पत्रिगा का संपादन किया कैसी पत्रिका है मासिक ठीक है और ये बनारस से प्राणव हुई कभी वचन सुधा की बात की जाए तो ये भी इनकी पत्रिका है कभी वचन सुधा कभी वचन सुधा इसका समय क्या है तो इसका समय है आपका 1868 ठीक है और मासिक पत्रिका है ये भी ठीक है और एक है इनकी हरीस चंदर मैगजीन हरीस चंदर मैगजीन ये इनकी पत्रिका है इसका समय है 1873 मासिक पत्रिका है ठीक है और ये भारत इंदो ने इसका संपाद दिए तीन पत्रिका है इनकी बाल बोधनी बाल बोधनी है ये मासिक पत्रिका है 1834 इसका समय है मासिक है और कहां से बनारश से प्रकासित होती थी सबसे पहले एक है इनकी कभी वचन सूदा अठारा सुठासे मासीक और सब्ताइक दोनों है ठीक है हरिश चंदर मैगजीन 1873 ये भी भारते हैं दू हरिश चंदर की है आगे है जैवर्द मान नाटक के लेकर कौन है महतसब रामकुमार बर्मा के और कौन-कौन से नाटक है एक है लिख देता हूँ इदर कौमोदी महतसब इसका समय है 1954 ठीक है और है इनका बिजे पर्व बिजे पर्व का समय है 1954 और है असोक का सोक असोक के फूल हजार इपसाद वेदी का है असोक का सोक इसका समय है 1967 ठीक है और है अगनी सिखा इसका समय है 1970 और एक है संत तुलसीदास इसका समय है 1974 और एक है जैवर्धन मान जैवर्धन मान की बात की जाए तो इसका समय है 1975 ठीक है और एक है स्वयमवरा भी एक इनका नाटक है स्वयमवरा इसका समय है 1980 ये सब इनके नाटक है रामकुमार बर्मा के डॉक्टर रामकुमार बर्मा के ठीक है आगे है मुकुल नामक कभीता संग्रह किस रचनाकार का है इसका राइट अंसर क्या बनेगा इसका राइट अंसर हो जाएगा option D सुबद्रा कुमारी चोहान का ये कभीता संग्रह है इसमें चित्रधार और मुकल सुबद्रा कुमारी चोहान का काबे सनाए और कौन सा है चित्रधार एक चित्रा धार नहीं चित्रधार नहीं त्रीधा है इनका त्रीधारा है त्रीधारा भी एक इनका कभीता संगर है ठीक है यह स्विद्रा क्वारी चोहान का है जहांसी किरानी इनकी परसीद क्या है कभीता है जहांसी किरानी क्या है परसिद कवीता है ठीक है और यहां रास्ट्य संस्कृती धारा की परमुख कवीत्री है रास्ट्य संस्कृती धारा की परमुख कवीत्री है आगे है चक्र कलब के रचनाकार है चक्र कलब की बात की जाए तो इसकी किसकी रचना है इसका options C, सही हो जाएगा, यसपाल की ये रचना है, ठीक है, चक्र कलब, ठीक है, देखा, सोचा, समझा, ये भी इनकी है, देखा, सोचा, समझा, ये किसकी है, ये भी यसपाल जी की है, ठीक है, और है इनकी, बात बात में बात, बात में बात ये भी इनकी रचना है और है इनकी गांदी की सब परिक्षा गांदी की शब परिक्षा न्याय का संघर्स न्याय का संघर्स ये येसपाल के प्रमुक्र क्या है निवन्द संग्रा है सभी क्या है ये निवन्द संग्रा ठीक है चक्कर कलब भी निवन्द संग्रा है ओप्शन C सही होगे आगे है 31 चेखक एक इंट्रिव्यू किसकी रचना है ये भी आपके किसकी है चेखक एक इंट्रिव्यू चकर कलब आपका चेखक एक इंट्रिव्यू किसकी रचना है ये आपकी दोस्तों आप्शन C सही हो जाएगा इसका राजिंदर यादव की रचना है ये ठीक है मैं इनसे मिला ये किसकी है पदम सर्मा कामिल्स इनकी के कौन से रचना है मैं इनसे मिला इनकी रचना है ये रणवीर रांगा की बात की जाए तो इनकी रचना है स्रीजन की मनो भूमि मनो भूमि ये इनकी रचना है और प्रभाकर माच्वे की बात की जाए तो इनकी है गौरी नजरो में हम ये इनकी रचना है तो चारों का एक्स्प्रेयन हो गया एही रूप सकती OC एही रूप 321 करजिव काब्य बंकती किस कभी की है तो इसका राइट अंसर होगा आपका 32 का आप्सन ए सही हो जाएका मलीक महुमत जाईसी की ये पंकती है गुर्ख जगायो जोग भगती बगायो भोग ये किस की है ये तुलसी दास्ती की है रुकमनी पुनी बे सही मरी गई कुलवन्त संत सो सती भई ये कुदवन की पंकती है आगे है जसोदा कहा कहूं सो बात हो बात तुम्हारे सूत के कर्तब मो बेकहत कहे नहीं जाता है ये किस कभी की कावे पंक्तिया है तो इसका राइट अंसर ओप्सन बी हो जाएगा चत्रभुजदास की ये पंक्तिया है चत्रभुजदास कुम्बंदास के पुत्तर है और गोस्वामी बिट्टलनाद के सीसे है तथा अश्चाब के कभियों में एक है अश्चाब कभियों में एक है और गोस्वामी बिट्टलनाद के सीसे है दवा दस दवास यस्क और हितूज को मंगली इनकी परमुक रचना है कौन कौन सी रचना है इनकी एक है दवाद स्यस और एक है इनकी हितूज मंगल ये किसकी रचना है चतुरभोजदास की रचना है आगे है 34 34 में है यहाँ अभिनव मानव प्रजास रिष्टी यहाँ अभिनव मानव प्रजास रिष्टी थी दोयता में लगी निरंतर ही बाणी बरणो की करती रही ब्रिष्टी कावे बंगती किसका भी की है कावे बंगती की बात की जाए तो इसका रचनसर क्या बनेगा यह है यहाँ अभिनव की बात की जाए तो जैसंकर परसाथ की है option A सही हो जाएगा इसका सुंदर विश्वासों से ही बनता है सुखमे जीवन यह किसकी है पंत जी की है द्यान में रखिए माधी विवर्मा की है या दोनों दो और थी सिस्रंस्ती की त्रिपटी चित्रपटी की माधी विवर्मा की है रामधारी दिनकर की की बात की जाए तो इनकी रचना है उत्तर पकड़ता बहां लद्दलित की मंत्री के आसन से ये इनकी पंगी है आगे है 35 कमलेस्वर द्वारा रचनित कहानी नहीं है कौन सी कहानी नहीं है 35 कुस्चिन है इसका राइट अंसर होगा एक और जिंदगी तो एक और जिंदगी किसके कहानी है कमलेस्वर की बात की जाए तो उनके है जानवर और जानवर उनिसो ठावन एक और जिंदगी एक और जिंदगी 1961 जानवर और जानवर ये किसका है ये जानवर और जानवर ये है आपकी मोहन राकेस की और एक और जिंदगी ये किसकी है मोहन राकेस की है मोहन राकेस ठीक है और और सुन लीजे जो एक और जिंदगी का समय है ये कितना समय है इसका 1961 1961 इसका समय है ठीक है कहानी नहीं एक कहानी है ये इसके मोहन राकेश की और और कहानी है इनकी फौलाद का प्रकास फौलाद का आकास 1967 में मोहन राकेश का कहानी संग्रा है जानवर और जानवर ये भी किसका है मोहन राकेश का कहानी संग्रा है कमले स्वर वर्मा की बात की जाए तो इनकी तहानिया है राजा निर्वसिया मास का दरिया मास का दरिया का समय क्या है राजा निर्वसिया की बात की जाए तो इसका समय है आपका 1957 सताबन और मास का दरिया इसका समय है 1966 और कस्पे का अदमी कस्पे का अदमी की बात की जाए तो इसका समय है आपका 1958 ये सब किसकी है कमलेस्वर बर्मा की कहानी संगर रहा है जब कि C आप्सन सही हो जाए एक और जिन्द की मोहन राकेस की है कमलेस्वर बर्मा की बात की जाए कमलेस्वर की बात की जाए तो ये समानंतर कहानी आदोलन के पुर्ष करता है 1972 में इन्होंने समानंतर कहानी समानंतर कहानी आदोलन आदोलन के क्या है पुर्ष करता है या परवर्षक है मित्र संबाद पत्रक साहित्या जिनके बीच लिखे गए पत्रों का संग्रा है किनके बीच लिखे गए पत्रों का संग्रा है इसका राइट अंसर होगा आपका ओप्शन A राम बिलासर्मा और केदारनात अगरवाल की बीच के लिखे गए पत्रों का संग्रा है मित्र संबाद की बात की जाए तो इसका समय है 1942 संबादक डॉक्टर राम बिलास सर्मा है इसमें राम बिलास सर्मा एवंके दारनात अगरवाल के पत्र का समय है संग्रह है कौन संबादक इसके राम बिलास सर्मा आगे है आपका इन में से कौन सी करिती ब्रिंदावन लाल बर्मा की नहीं है तो भूबन है भूबन किसकी है ब्रिंदावाल लाल बर्मा की है ठीक है इसका समय है उनिसो सतावन ये किसकी है ब्रिंदावाल लाल बर्मा की गोद्वान की बात की जाए तो प्रेमचंद ये की है प्रेमचन ठीके समया इसका उसके बाद चित्रलेखा की बात कीज़े ये किसके है ये भगवती चरण बर्मा की है भगवती चरण बर्मा इसका समया है उनिसो चौनती यही सच्च किसका है मनुबंडारी 1966 समया मनु भन डारी की रचना है तो राइट अंसर क्या बनेगा क्वेश्चिन पुचा इनमें से कौन सी रितक्रीती ब्रिंदावाल बर्मा की है की है नहीं है पूचा की है तो भूबन विक्रम है उप्शन बी सही हो जाएगा इनमें जीवनी परक उपन्यास नहीं है 38 क्वेश्चिन है इसमें बात की जाए तो अप्शन डी सही हो जाएगा बूले विश्रे चित्ता इसका समय है 1969 और भगवती चर्ण वर्मा का उपन्यास है भगवती चर्ण वर्मा का क्या है उपन्यास उपन्यास नहीं का ठीके इसमें माध्यम परवार की चार पीडियों का चित्तरन है उसके बाद खंजन नहीं की बात की जाए तो खंजन नहीं किसका है इसमें सूर्दास मानस का हंस है 1972 तुल्षिदास का जीवनी चित्तरन है इसमें जो खंजन नहीं नहीं इसमें क्या है सूर्दास का चित्तरन है और किसकी रचना है ये तो ये अमरितलाल नागर की है और मानस का हंस इसमें है तुल्षिदास का चित्तरन और 1972 इसका समय है मारिस के हंसका अमरित लाल लागर की यही रचना है और जो आपका खंजन है ना इसका समय मैं अब आपको बता दू 1981 है और ठीके तो सिदाश के जिवन चितर पर आ जाते हैं अमरित लाल लागर की यह रचना है पहला गिर्मटिया पहला गिर्मती पी बात की जाए, तो इसके रचनाकार है गिरी राज की सोर, इसके रचनाकार है इसने लिखा है इन्होंने गिर्मती की बात की जाए तो 1999 में इसका क्या है समया है, प्रकासण वर्स है आगे हैं कौन सा उपन्यास अधूरा नहीं है इसमें अधूरा नहीं है question पूछा गया है तो इसमें right answer बनेगा आपका रतना की बात ये पूरण उपन्यास है चोटी की पकड़ चोटी की पकड़ की बात की जाये तो अधूरा उपन्यास है निराला का अधूरा उपनियास है ये अस्चोटी की पकड़ की बात की जाए तो ये आपूरण है मंगल सुत्तर उनिसुचत्ती प्रेमचन का है ये प्रेमचन का इराबत्ती की बात की जाए तो ये किसका है जसंकर प्रसाद का है प्रसाद जो रतनी की बात है रतना की बात है ये किसका है रंगे राखव राखव का है समय की बात की जाए इसका तो इसका समय है दोस्तो उनिस सो चौबन क्या है अपनियास है पूर्ण अपनियास है आगे है लगता नहीं है दिल मेरा आत्मकता की लेकी का है लगता नहीं दिल मेरा किसकी आत्मकता है तो इसका रैट अंसर होगा आपका आप्शन ए कृष्णा अगनिहोतरी का ये आत्मकता है तो इसका समय सही की बात की जाए तो लगता नहीं दिल मेरा इसका समय है 1997 ओवे हैं आपको वास कृष्णा अगनोत्री यहाँ काहनी एक एक काहनी यहाँ भी किसकी है मनुबंडारी की आत्मकतार मनुबंडारी की रचना है एक कहानी यहाँ भी मैत्री पुस्मा की बात की जाए तो इसकी है कस्तूरी कुंडल वसे कस्तूरी कुंडल वसे समय की बात की जा इसका 2002 है इसका समय पद्मा सचदेव की बात की जाए तो पद्मा सचदेव की बात की जाए इनकी है बूंद बावडी बूंद बावडी यह है इनकी और 1999 इसका समय है यह इनकी आत्मकता है पद्मा सचदेव की मैत्री बस्पा की कस्तूरी कुंडल वसे और मनुवंदारी की एक कहानी या भी है कि यह क्या है आत्मकता है आगे है निवंद प्रकासन वर्ष की द्रिष्टी से विद्या निवास मिसर के निवंद संग्रोह का अनुक्रम बताना है आपको 41 की बात की जाए तो आपका उप्सन बन जाएगा इसमें देखते हैं तुम चंदन हम पानी समय की बात की जाए तो इसका समय है दोस्तो 1957 मैंने सील पहुँचाए मैंने सील पहुँचाए इसका समय है 1966 तमाल के जरोके की बात की जाए तो इसका समय है दोस्तो इसके समय की बात की जाए 1981 इसका समय है सिरिस की याद आई सिरिस की याद आई इसका समय है 1995 आपका 20 ही हो जाए सीरीज की उसके बाद है प्रकासन के आधार पर आगे के निवंद संग्रों का अक्रम बताना है आपको तो इसका राइट अंसर क्या बनेगा आपका ओप्शन डी बन जाएगा त्री संकू की बात की जाए तो त्री संकू का समय है 1924 आत्मनेपद की बात की जाए 1960 इसका समय है अंतरा अंतरा की बात की जाए तो इसका समय है 1975 धार और किनारा धार और किनारे की समय की बात की जाए तो 1982 इसका समय है और सिर्दी सही हो गया परकार्शन के अनुसार इलाचंदर जोशी के उपनियासो का सही करम बताना है आपको इसका राइट अंसर क्या बनेगा आपका देखते है निर्वासित की बात किया है तो निर्वासित का समय है निर्वासित का समय है दोस्तो 1946 जिप्सी जिप्सी का समय है 1952 जहाज कपंची 1954 कभी की परियसी इसका समय क्या है इसका समय है 1976 option A सही हो जाएगा आगे है question आपका 45 प्रकासन के अनुसार इन रचनाओं का सही अनुकरम है प्रकासन के अनुसार इन रचनाओं का सही अनुकरम है अनामिका की बात की जाए तो यह है 1923 किस की है कभी संग्रा निराला का है पल्लव की बात की जाए तो पल्लव का समय है 1928 किस का है पंत का काब्य संग्रा है लहर की बात की जाए तो ये है 1903 किसका है ये परसाद का और परसाद का काब्य संग्रा है निर्जा निर्जा की बात की जाए इसका समय 1905 और ये किसका है महादीवी बर्मा निवन संग्रा है option D सही हो जाएदा प्रकासन के अंसार 98 को का सही अनुक्रम है तो इसका राइट अंसर क्या बनेगा देखते हैं मादा कैक्टर्स की बात किया है 1969 इसका समय है सूखा मादा कैक्टर्स किसका है तो comment box में मुझे जता आईए सूखा सरोवर इसका समय है 1960 Mr. Abhimanyu 1971 करफ्यू करफ्यू की बात की जाया है तो इसका समय है 1972 सभी नाटक किसके है ये लक्ष्मी नारायन के है लक्ष्मी नारायन के नारायन लाल के क्या है नाटक है option आपका C सही हो गया प्रकासन की द्रिष्टी के से राम बिलासर्मा के गरंथों का सही अनुक्रम है राम बिलासर्मा की बात की गई है यहाँ पे इनकी गरंथों का सही क्रम क्या है 46 में अन्सेद देखते हैं कौन सा बनता है आस्था और सौंद्रिया आस्था और सौंद्रिया का समय है 1961 भारत की भासा समस्या इसका समय है 1965 65 निराला की साहित्य साधना भाग 1 इसका समय है निराला की साहित्य साधना 1979 नई कवितार अस्तितवाद इसका समय हो गया आपका 1978 आपका ए सही हो गया आगे है 47 दोस्तों किसी भी कोस्चिन में यदि आपको दाउट लगता है तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे बता सकते हैं और मुझे ये भी बता सकते हैं कि हम इस सेशन को और किस तरह से बहतरीन बना सकते हैं आप कमेंट बॉक्स में अपने सुजहाब जरूर दे ठीक है अगला question है 47 47 की बात की जाए तो इसमें भी नाटको का सही करम बताना है नहूस की बात की जाए तो नहूस का समय है थारा सो उनसट ठीक है अंधेरी नगरी की बात की जाए तो अंधेरी नगरी का समय है 1881 किसका है भारतिंदू हरिस चंदर का ठीक है दुरुपस्वामिनी की बात की जाए 1933 इसका समय है किसका है प्रसाद का नाटक है रक्षाबंदर की बात की जाए तो ये किसका है हरी केशन प्रेमी का है 1934 इसका समय है नहुस किसका है गोपाल चंदर केशन दगरी गिरी धर्द आयका है ओप्शन भी सही हो जाएगा रतनाकाल की दृष्टी से निम्लिक्त एकांक्यों का सही करम बताना है एकांक्य है 48 में एक घूंट 1929 कारवा 1935 एकादसी सेट गोविन्दास की है धर्मीरवारती की नही नही प्यासी ओप्शन भी सही हो गया एक घूंट किसका है प्रसाद का है और कारवा किसका है भूवनेश्वर प्रसाद का है प्रकासिन की द्रिष्टी से उपनियासो का सही करम बताना है आपको इसका राइट अंसर बनेगा आपका भेगर भेगर की बात की जाए तो इसका समय है 1971 जिंद्गी नामा की बात की जाए 1989 आवा की बात की जाए 1999 ठीके कोईया जान 2005 किस-किस के बेगर की बात की जाए मम्ता कालिय का है जिंद्गी नामा क्रिष्टी का है चित्रा मुगदल का है आपका आवा और नासिरा सरमा का है कुईया जान option D सही हो जाएगा 50 question है आपका 50 question में भी आपको उपनियासो का करम बताना है ब्रिंदावल लाल वर्मा के उपनियास तो इसमें right answer क्या बनेगा option देखते है बिराट की पदनी की बात की जाए पदमीनी इसका समय है 1936 ठीके कचनार की बात की जाए तो 1948 मरिगनैनी मरिगनैनी की बात की जाए तो इसका समय है 1950 राम घड की रानी राम घड की रानी इसका समय है 1961 option B सही हो जाए आगे है आपका 51 इसमें भी आपको पत्रिकाओं का सही अनुकुरम बताना है 51 देखते है कौन सा अंसर बनता है जागन की बात की जाए 1929 से ये प्रारंभ होई थी बनारस में चपती थी से पोजन साय और पेमचंद इसके समपादक थे प्रतीक की बात की जाए तो प्रतीक 1947 में चपनी सुरू हुई और इलहावाद से चपती थी बाद में दिल्ली में अगे इसके समपादक थे नई कवीता की बात की जाए तो इसका समय है 1904 पत्रिका का कलपना की बात की जाए तो इसका है 1949 तो इसमें थोड़ा मेरे को दाउट लग रहा है क्योंकि option तो यही बनेगा क्योंकि और question में किसी में भी जागरन सुरू में नहीं है तो इसमें किया गया है इसको श्क्राब भी नहीं किया गया है को प्रकासन की दृष्टी से प्रेमचंत की कहानियों का सही अनुकरम बताना है आपको तो इसका राइट अंसर होगा रानी सारंग समय 1910 नमक का दरोगा कमेंट बाक्स में इसका प्रकासन बस बचाईए सतरंज के खिलाडी 1925 और सदगदी 1933 आप्सन आपका सीच सही हो जाए आगे भी आपको प्रकासन के अनुसार आपका करम लगाना है कृतियों का 1943 में क्या बनता है मेरी दिब्वत यात्रा किसका है और कलकत्ता में पैकिंग भगवत सरण उपध्याय का है यात्रचक्र किसका है धर्मबिरभारती का है option D साही हो जाएगा 1954 की बात की जाए चौबन हो गया आपका चौबन रहे गया परकासन के अनुसार कहानियों का सही करम बताना है इसमें भी तो इसमें बनेगा आपका गदल, गदल की बात की जाए तो गदल का समय है 1955 डिप्टी कलेक्टर गदल किसकी है रांगे रागव की कहानी है ठीके, उसके बाद है डिप्टी कलेक्टर अमर कांता की है 1956 इसका सामय है ठीके, फैंस के इधर उदर बापसी, बापसी भी रहेगी बापसी किसकी है, उसा प्रियम बंद की है 1960 इसका सामय है फैंस के इदर उदर फैंस के इदर उदर ग्यानांजन की कहानी है 1966 इसका समय ग्यानांजन की और कहानी पिता है ओप्शन बी सही हो गए 55 निराला के निमलेक्त निवंद गरहों का प्रकासन संगरहों का प्रकासन वर्ष के आदार पानुकरम बताना है आपको 55 इसमें option C बन जाएगा आपका प्रवंद पदम प्रवंद पदम का समय है प्रवंद पदम प्रवंद पृतीमा दोनों का समय क्या है इसका 1940 1940 चाबुक चाबुक की बात की जाए 1951 चैन की बात की जाए तो option आपका C सही हो जायगा चब्पन में दिया गया है कथन और स्थापनाय दी गई है इसमें राइट अंसर क्या बनेगा इसमें डारेक्ट अंसर देखते हैं क्यूंकि सबी पढ़के ही इसका अंसर बता सकते हैं तो इसका राइट अंसर अपका option C सही हो जाएगा A गलत और R सही आगे है स्तावन स्तावन में भी option C सही हो जाएगा आपका इसमें है माक्सवादी सौंद्रे सास्तर में सरव परवी है स्रम का सौंद्रिया माक्सवादियों के अनुसार हाथ काम कर्म इंद्रियना होकर आद सरजना सकती है वही हर कला का स्रिष्टी करती है अता स्रम और सौंद्रिया पर्स परपूर्ग है option A दोनों सही है option C सही हो गया आपका स्थाफ ना दी गई है हिंदी का बहुत अस्तर का सरवोच प्रदे है सरवांग निरुपन सरवांग निरुपन अचार्यों निरस अलंकार पिंगल आदी का निरुपन करते हुए इसके अंतरगत का ब्याहितु प्रेवजर गुर्दोस आदी की भी चर्चा की है जो अत्यांत उप्योटी इसमें option आपका B बन जाएगा A और R दोनों सही है इसके बाद है इसमें भी स्थापना दी गई है तरक दिया गया है इसका right answer का बने का option A बन जाएगा A और R दोनों सही है ठीके 60 question है इसमें भी right answer आपका option D हो जाएगा A और R दोनों सही है ठीके इसके बाद 61 61 में है option आपका A सही हो जाएगा A और R दोनों सही है 62 62 में भी स्थापना दी गई इसमें भी क्या answer बनेगा आपका option A A सही R गलत ठीक है रिजर्म गलत है स्थापना की बात की जाए इसमें त्रेश्टर में की बात की जाए त्रेश्टर में question का answer option B हो जाएगा A और R दोनों सही है 64 की बात की जाए option D सही हो जाएगा A और R A A सही R गलत 65 में भी अब स्थापना दी गई है इसका right answer बनेगा option C आगे है सुमेलित करना है इसको देख लेते हैं ठीके सुमेलित कर लेते हैं सत्यनान कविरतन की बात की जाए तो इन्होंने ब्रहमर दूत जगनादरदास रतनाकर की बात की जाए तो गंगालहरी रामचरित उबध्याय की बात की जाए तो इनको देव दूत बियोगीहरी की बात की जाए तो इनका है भीर सलसाई option आपका B बन जाएगा इसके according आगे है नाटको के साथ पातरों को सुमयलित करना है अधेहरी नगरी इसमें पातर कौन है नारेंडास है कोट मार्सल किसका है स्वधेशी दिपक का है 1991 में लिखा है इन्होंने प्रकासन वर्स और इसका जो पातर है वो है राम रामचंद्रण द्रोपति की बात की जाए इसका है सुरेंदर बर्मा द्रोपति का इसमें है नहीं कौमदी उस्व की बात की जाए सुरेंदर बर्मा या सुरेखा सुरेखा है इसका पातर ठीक है द्रोपति किसका है सुरेंदर बर्मा का उपनियास है और सूरेखा इसकी पात्र है समय क्या है इसका 1972 है कौंवधी मौस्तव चानक क्या इसका पात्र है और किसका है जैसंकर प्रसाद का है कौंवधी मौस्तव रामकुमार बर्मा का है और 1904 में लिखा गया option आपका कौन सा बन जाएगा obscency सही हो जाए 67 उसके बाद 68 68 में क्या है भारत मिलाप कृतियों के साथ रचनाका रचनाकारों कुस्मेलित करना है भारत मिलाप इस वरदास का है रचना है ध्यानमंजरी ध्यानमंजरी की बाद किजा है अगरदास रामाण महानाटक किसका है? प्रान्चंत चौहान आवद विलास किसका है? लाल दासका Option आपका A बन जाएगा 69 है, इसमें क्या दिए गया है? इसमें भी सुमेलित करने को है रचनाकारग साथ को लितक्रीतियों को सुमेलित करना है आपको नंत दास, रूप मंझरी सिरीभट योगल सतक रस्खान इनकी है प्रेम बाटिका हरी राम ब्यास इनकी है राकमाल ओप्सन कौन सा बनेगा ओप्सन ए सा ही हो जाएगा ठीक है आगे है आपका स्मेलित करना है इसमें भी आचारे दिये गए उनकी पंक्तियां दिये गई है उक्तियां की दिये गई है तो सबंटी में बनेगा सब्दार्थ सरीर तात्व काब्यम ये किसका है काब्या दर्ससे है और धंडी की ये पंक्ति है तो आप्सन देखते है एका भी दो में है ठीक है इसके बाद है काब्यम ग्रहम अलंकारत किसका है बामन का option मिल गये आपको उसके बाद बामन का है किसकी काब्यालंकार सुत्रवित्ति से है मुख्यारत हती दोश की बात कि जाए तो ये है किसका मुम्मट कहा है साधू क्रोक्ति कृति प्रितीच सादू काब्यम निवन्दम ये किसका है ये किसका है भामा का है तो आपका option B बन जाएगा 71 इसमें क्या है महान कभी वही है जो हो सकता है जो साथ में गंबीर दार्सनिक हो कालरीज का ये कतन है कल्पना का सिधान्त में ये कहा गया है कभीता व्यक्ति की अभिवक्ति नहीं बल्कि उसे प्ल्यान है तो ये किसका है टियस इलियड टियस इलियड का है तो आपका option बनेगा D उसके बाद काब्य भासा तथ्यात्मक नहीं रागात्मक होती है ये किनका है ये IA research का है महान व्यक्तित की महार विचारों में संपन होता है तो ये लॉंजाइनेस का आगे है 72 इसमें में सुमेलित करना है आपको अलंकारों के साथ सुमेलित करना है उधारन दिये गए है कौन-कौन सा अलंकार है तो 72 में द्रिग उर्जत तूटत कुटों जूरत चूरत चीत पृति रूप इसमें क्या है कौन सा अलंकार है इसमें इसमें है आपका असंगती चंचल-अचल सा निलामबर इसमें कौन सा अलंकार है इसमें है उपमा खिला जोजियों बिजली का फूल खिला जोजियों उत्रिक्सा अंबर पनगट में डूगो रही तारा घट उसानगरी इसमें कौन सा अलंकार है रूपक option कौन सा सही होगा D D नहीं कौन सा option सही होगा इसके अनसार तो option आपका B सही हो जाएगा 37 में है समयलित करना है कभियों के साथ पंक्तियों के समयलित करना है 37 में देखते हैं कितना अकेला समाज ये कौन किसका है रगवीर सहाई पिस गया वहाँ बीतरी और बहारी दो कठी पाटो बीच ये किसका है मुक्ति बूद option क्या बनेगा आपका option A सही हो जाएगा वे पत्तर जोड रहे है ये किसका है नागरजुन का है ठीक है वे ही बसंत का अगरदूत ये किसका है निजाला का है आगे है इसमें में समयलित करना है कभियों को उनकी जन्पदी भासा के था समयलित करना है जगदीस गुप्त ब्रजभासा इसमन्दित कभी है पस्च में हिंदी के अंतर गताती है ब्रजभासा ये ठीक है उसके बाद बंसी धर सुकल ये है अब्धी अब्धी किसके अंतरगत आती है अब्धी पूर्वी हिंदी के अंतरगत थीके उसके वाद है इसूरी इसूरी की बात की जाए बुंदेली बुंदेली किसके अंतरगत आती है पस्चिमी हिंदी सूर्य मलमिसर राज्यस्थानी राजिस्थानी किसके अंतरगत आती है ये आती है राजिस्थानी के की अंतरगत विखारी ढाकूर ये आते हैं आपके बोजपूरी से अप्सन आपका कौन सा सही हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग अप्सन टी सही हो जाएगा 75 है इसमें भी क्या बनेगा आपका उदे संकरभट इनका है फिलब ओप्सन ये सही हो जाएगा आपका इलाचंदर जोसी रेडियो मनहोर स्याम जोसी दुरदर्शन आगे समाचार पत्रिकाईता ओप्सन ये सही हो जाएगा तो ये थी कुश्चिन दोस्तो आज के सैसन में हमने देखे तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ये बताएंगे कि इस सैसन को हम और कैसे भैतर बना सकते है उसके लिए हम क्या करे अपने अपने सुजह आप जरूर कमेंट बॉक्स में देख बाकि लाइक आपका मतलctive अपनी इच्छा है अगर अच्छा लगता है तो लाइक करिए अपने दोस्तों के साथ सेर करते हैं मतलopard की अगर आपको अच्छा लगता है आप किसी दोस्त की हल्प करना जाते है तो आप सेर केजिए धन्यवाद दूस्तों मिलते हैं नेक्स्ट टेशन में तब तक की लिए जाहिन जावाराण